हेलो फ्रेंड्स वेलकम बैक तो मैं चैनल देशी जाइका विदेशी दड़का तो फ्रेंड्स हम आज फिर हाजिर है आपके सामने एक नई और इंट्रेस्टिंग डरेसिपी के साथ जिसका नाम है पीज़ा सौर्स हम इस पीजा को घर में बनाएंगे और इसे काफी टाइंके लिए हम स्टोर भी कर सकते तो चलिए हम देखते इस पीज़ा सौर्स को बनाने के लिए हमें किन किन सामग्रियों की ज़रूरत है oh oil two tablespoon एक मीडियम साइज की प्याज जो हमने रफली चॉप कर दिये 3 टेबल स्पून टमैटो केचप 1 टी स्पून पेप्रिका 1 टी स्पून शुगर 1 टी स्पून सॉल्ट 1 टी स्पून ओरिगेनो 12 से पंद्रा लसन की कनिया 1 एट 1 टी स्पून हल्दी 1 टी स्पून रेड चिली पाउडर और करीब पाव किलो टमाटे तो चलिए इस रेसीपी को हम स्टार्ट करते हैं इस रेसीपी में आप 3 से 4 इंग्रिडिंस को अपने हिसाब से बड़ा और घटा सकते हैं जैसे टमाटो केचप शुगर पैप्रिका और नमक सॉस पैन ले लिए अब इसमें हम हमारा 2 टेबल स्पून ओईल आड़ करेंगे हमारा आइल गरम हो गया है अब हम इसमें हमारी गार्लिक की पॉट्स आड़ करेंगे हलका यह ब्राउन हो जाए तब हम हमारी ओनियंस पाइट करेंगे हमने ओनियंस को रफली चॉप कर लिया है आप इसे फाइनले भी चॉप कर सकते हैं आप देख सकते हैं हमारी जो लस्टने बहर की गोल्डन ओरी अब हम हमारे ओनियंस पाइट कर देंगे 2 मिनिट हम इसे अच्छे से भूंड लेंगे तो फ्रेंट्स आप देख सकते हैं अब हमने 2 मिनीट अमियंज को भी भून दिये अब इसमें हमारे हॉब्स ला लेंगे औरिगयनो हाफ टीश्पून और हमारे चिली फ्लेक्स वन टीश्पून पॉइल में इसे भूनने से इसका फ्लेवर अच्छा आता है हमारे सॉल्स में अब हम हमारे टोमाटो को इसे रखली चॉप कर लिए यह दाल लेंगे इसे अच्छे से मिक्स करके हम इसमें अब हमारे सॉल्स कर लेंगे हमने वन टीश्पून पॉल्ट लिए आप चाहे तो कम भी ले सकते हैं जाबा भी ले सकते हैं अब इसे हम मीडियम ख्लेम पे 15-20 मिनिट अच्छे से घूनेंगे जब तक के जो हमारे टमाटर है वह आपने छिलके को न छोड़ दे छिलके तमाटर से अलग हो जाना चाहिए आप देख सकते हैं ओइल में हमारे जो टमाटर है वह अच्छे से टॉस हो चुके हैं अच्छे शाइनी दिख रहे हमारे टमाट्स एक बात का ध्यान रखिएगा फ्रेंड्स टमाट्स आप रेड कलर के टमाटर ही लीजिएगा अच्छे टमाटर अपना लीजिएगा यह इसे ढखक कर हम पांच मिनिट छोड़ देंगे पांच मिनिट के बाद में हम इसे फिर खोल कर चेक करेंगे तो फ्रेंट्स तलिये 5-6 मिनिट हो गए अब हम इसे चेक कर लेते हैं जीकि हमारे तुमर्ट हमारे जो तुमाटर है वो च्छे से सौप्त हो चुखे है इस पॉइंट पे हम अराब 1-8 पीस्पून हल्डी दाल देंगे, परी देख चुट की, 1-2 पीस्पून रेड चिली पाउडर दाल देंगे, और 1 पीस्पून शुगर, आप चाहे तो बढ़ा भी सकते हो रेड चिली पाउडर और शुगर को, अब इस टोमाटो के साथ हम अच अब हम फ्लेम को आफ कर देंगे, और इसे थंडा होने के लिए रख देंगे, और यह जो हमारा टोमाटो केचप है वह अब हम इस पॉइंट पे आड कर लेंगे, और इसे अच्छे से मिक्स दे देंगे, और इसे कूल डाउन करके, फिर हम इसे ब्लैंड कर लेंगे, कि आप देख सकते तो नहीं एक अच्छे से मिक्स कर लिए अब हमँ इसे कि थंडा होने कलें साइड में रग लेंगे तो तो फ्लेंड आप देख सकते कि हमारा आ जो टमैटो हमने बनाये थे वो słow भी कूल हो गया थंडा हो गया है अब हम इसे ग्राइण कर लेंगे तो friends आप देख सकते हैं कि हमने हमारा जो पीजा का sauce है ये grind कर लिए अब हम इसे dish out करेंगे तो फ्रेंड्स आप देख सकते हैं कि हमारा पीजा सास रेडी है अगर आपको मेरी ये वीडियो पसंद आई है तो मेरे चैनल को देशी जाइका विदेशी तड़का को सब्सक्राइब करिए लाइक करिए, शेर करिए और कमेंट करिए ठैंक यू